आज का जो टॉपिक है वो यूट्यूब थंबनेल के बारे में होने वाला है। देखिए, यूट्यूब थंबनेल को किसी बुक के कवर या मूवी के पोस्टर की तरह समझिए। हम सबसे पहले बात करते हैं थंबनेल्स क्या होता है। थंबनेल ऑडियंस को वीडियो के बारे में एक व्यू देता है, लाइक आप कह सकते हो एक झलक देता है, और अपनी ऑडियंस को थंबनेल पर क्लिक करके देखने के लिए इंस्पायर करता है। अभी तक हमने जाना कि थंबनेल्स क्या होता है, अब बात करते हैं कि थंबनेल जरूरी क्यों है। सबसे पहला point, grab attention. Grab attention का मतलब होता है ध्यान आकर्षित करना। करोड़ों वीडियो के समुद्र में एक अट्रैक्टिव थंबनेल सबसे अलग दिख सकता है और किसी का भी ध्यान अपनी तरफ खींच सकता है। But how? By using it bright colours, bold text या फिर इंटरेस्टिंग इमेजेस। ये हर किसी को वीडियो स्क्रॉल करना बंद करके आपको वीडियो पर क्लिक करने के लिए मजबूर कर सकती है। ओके, तो अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, टेल ए स्टोरी, मतलब कि एक कहानी जो कि थंबनेल से रिलेटेड हो। एक थंबनेल आपके वीडियो के बारे में क्विक प्रीव्यू दे सकता है। ये एक इंपॉर्टेंट मोमेंट या किसी मेन कैरेक्टर या डिस्कशन किए जा रहे सब्जेक्ट को दिखा सकता है, जिससे कि ऑडियंस को ये पता चल सके कि उन्हें क्या होप करनी चाहिए। अब बात करते हैं जो कि तीसरा और सबसे मेन पॉइंट है, CTR, click through rate. एक अट्रैक्टिव थंबनेल आपकी वीडियो पर बहुत ज़्यादा क्लिक ला सकता है, जो अल्टीमेटली आपके वीडियो को ज़्यादा व्यूज़ लाने और बड़े क्रिएटर्स तक पहुंचाने में हेल्प कर सकता है। जितने ज़्यादा लोग आपकी वीडियो पर क्लिक करेंगे, यूट्यूब पर उतना ही ज़्यादा आपका थंबनेल रैंक करेगा।